हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं द्रौपदी नंदा। मेरे चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। हैप्पी दिवाली सभी को। तो दोस्तों, मैं मार्केट गई हुई हूँ और मिट्टी के बर्तन से लेकर मिट्टी के खिलौने और दिए खरीद रही हूँ। तो मैं यहाँ पर गोलू भैया की दुकान दिखा रही हूँ। ये गोलू भैया बैठे हुए हैं। इनकी दुकान में इतनी सुंदर सुंदर मटकियाँ मैंने पहली बार देखी है दोस्तों। इन मटकियों को उठाने के बाद मेरे को लग ही नहीं रहा है कि ये मिट्टी के हैं। इतना अच्छा लग रहा है जैसे कि ये सोने की मटकियाँ हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों अच्छे अच्छे सुंदर दिए भी हैं। तो दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी साझा कीजिएगा और छोटी सी बेल आइकन रहती है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। और ये मूर्तिकार भैया हैं, फिर मैं इनसे जाऊंगी, दोबारा मिलूंगी, फिर आप लोगों को फिर से मिलवाऊंगी, अच्छे से इनसे पूरी जानकारी दिलवाऊंगी। तो मैं अब मिट्टी के बर्तन खरीद ली हूँ दोस्तों, और मिट्टी के बर्तन खरीदने के बाद मैं आपको बता देती हूँ कि दिए हम लेते हैं तो दो से तीन घंटे, चार घंटे तक पानी में डालना चाहिए। पानी में डालने से क्या होता है, दिए में पानी पड़ जाते हैं। जब हम तेल डालते हैं, बत्ती लगाते हैं, तो हमारे पास जो तेल यूज करते हैं, राई का तेल, वो तेल ज़्यादा नहीं लगता है दोस्तों। आप कोरा दिया बिल्कुल भी ना जलाएं बिना पानी में बुझाए। तो ये देखिए, मैं कटोरे में पानी रख ली हूँ, कुछ दिए को दिखा रही हूँ, बाकी दिए को मैं बड़े तसले में भिगाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए, मैं सीधे दिए रख रही हूँ। इसी तरह से सीधे दिए ही रखनी चाहिए। उल्टे रखने से क्या होता है कि पैंदी साइड कुछ भींग नहीं पाते हैं, तो वहाँ पर तेल सूखता है। तो अब हम दो से तीन घंटे भिंगा लिए हैं और इस तरह से पेपर बिछा करके दिए को पलटा देना चाहिए। अब ये देखिए, मेरा तीन घंटा तो हो गया है। अब मैं पेपर से निकाल ली हूँ दिए को, इस तरह से निकाल कर दिखा रही हूँ। अब ये मिट्टी का तवा है दोस्तों, इसको मैं रात भर भिगाऊंगी पानी में, क्योंकि ये रात भर भिगाने वाली ही मिट्टी के बर्तन होते हैं, क्योंकि इनमें हम बना के खाते हैं ना, तो इनको अच्छे से पकना चाहिए पानी में। जिस तरह से आग से पकता है उसी तरह से पानी में भी पकना चाहिए। और मैं एक कढ़ाई और एक गंजी लेकर आई हूँ, जिसको गांव की भाषा में तलैया बोलते हैं दोस्तों इसको। तो मैं मिट्टी के बर्तन आज के दिन लेकर आई हूँ, क्योंकि मिट्टी के बर्तन, मिट्टी की दिया और मिट्टी के खिलौने आज के दिन का बहुत महत्व रहता है दोस्तों। इसी का बहुत ज़्यादा मेला लगा हुआ रहता है। तो मैं अभी मार्केट से होकर आई हूँ। ये देखिए, मैं आपको जादू दिखा रही हूँ। मिट्टी के बर्तन को भिंगाते हैं तो इस प्रकार से पानी के बुलबुले उठते हैं और पानी की धारें भी बनती हैं।
आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये देखिए, जब तक ये पूरा बंद ना हो जाए तब तक नहीं निकालते। अब हम निकाल लिए हैं और इस तरह से बाकी दिए को भी पलटा दिए हैं और मिट्टी के बर्तन को भी पलटा दिए हैं। अगर मिट्टी के बर्तन में खाना बनाते हुए देखना है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। मैं आप लोगों को मिट्टी के बर्तन में खाना बनाते हुए भी दिखाऊँगी और खाना बनाकर खाते हुए भी दिखाऊँगी। और इस तरह से बत्तियाँ भी खरीद लें और खिलौने भी। जिनके घर में छोटे बच्चे होते हैं तो खिलौने तो खेलते ही हैं। अगर छोटे बच्चे नहीं हैं तो जहाँ पर भी छोटे बच्चे हों तो खिलौने को दे सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, हैप्पी दिवाली।